हेलो फ्रेंड्स आज हम सीख़ेंगे आईडी कार्ट, पीवीसी प्लाश्टिक कार्ड कैसे बनाए हमारे आधार कार्ड, पैम कार्ड, ड्राइविंग लेसन आशानी से किस तरह से पीवीसी कार्ड बनाए देखिए यह पीवीसी कार्ड है इसका जो material आता है, यह NTR sheet है, non terrible sheet है, 175 micron A4, और यह 100 की packing में आता है, dual sided glossy, इसे खोलते हैं, देखिए, यह दोनों side से glossy paper है, plastic का paper है, इस पे inkjet पे print होने के लिए coating आती है, यह 100 का bundle है, अब हम इस पे से ID card बनाना सिखेंगे, इसमें मेरा तरीखा यह है कि मैं इसमें 10 card ऐसे बना लेता हूँ, A4 में 10 card, A4 के 10 तुकड़े बराबर बराबर कर लेता हूँ, यह देखिए, इस तरीखे से यहाँ पे एक, और यहाँ पे ऐसे 2 बैटते हैं यह, और उसके बाद ऐसे 5, पाँच इदर, पाँच इदर ऐसे 10 तुकड़े बना लेता हूँ, वो तुकड़े इस तरीखे से बन आएंगे, एक इदर, एक इदर, ऐसे 4 तुकड़े निकलेंगे, लेकिन इसमें यह प्राबलम होता है कि आप उपर एक और एक नीचे, दो एक साथ बिटा सकते, और इसमें सिर्फ 8 ही बनेंगे, अगर 4 तुकड़े करते हैं, 4 by 6 के, A4 में, तो 8 card बनेंगे, और अगर ऐसे चोटे तुकड़े करेंगे आप, A4 के 10, तो इसमें 10 card बनेंगे, लेकिन इसके लिए आपको printer लगेंगा, special, वो printer है, यह printer, Canon का, यह Canon का printer है, जिसका model number है, G1010, इसमें क्या होता है, इसमें इसका जो paper inkjet है, यह center में आता है, इस तरीखे से, center में आता है, तो यह center में बराबर से बैठ जाता है, और Canon में special, इसमें ID card का भी option दिया हुआ है, paper की जगा, तो हम इसमें आसानी से इस छोटे से तुकड़े को print कर सकते हैं, market में छोटे जो तुकड़े आते, direct ID card के size क्या आते हैं, उसमें क्या problem आती हैं, मैं आगे बताऊंगा, और अगर 4 by 6 पे आप बनाते हैं, ऐसे 4 तुकड़े, तो आप इस printer पे भी print कर सकते हैं, यह Epson का L 805 है, आप इस पे भी print कर सकते हैं, 4 by 6, यह इसकी side में आती है, print, paper, in जो होता है, side में होता है, right side में होता है, सेंंटर में होता है, इसलिए हम इतने छोटे तुकड़े भी print कर सकते हैं, लेखिन L 805 में हम 4 by 6 पे ही कर सकते हैं, अगर आपके पास 4 by 6 के L 805 है, तो आप 4 by 6 पे भी print कर सकते हैं, लेकिन आप at a time 2 card ही print कर सकते, उसे एक card प्रिंट नहीं कर सकते हैं, लेखिन इसमें यह आ आगे का प्रोसेस में बताता हूं इसके लिए हमें फोटुशाप लगेगा अब मैं इसके आगे की सेटिंग बताता हूं दोस्तों फोटुशाप खुल लेंगे फोटुशाप में मैंने पहले से ही एक सेटिंग बना के रखे जिसका हमने नाम रखाए कान ओंड ऐसे खुल लेंगे इसमें पूरी सेटिंग करके रखी यह पैंस का बैक्राउंड जो सबका सेम आता है वैसे आधार का प्रांट वैसे ही डर्याविंग लैसन का बैक और गाड़ियों का smart card जो आता है उसका सबका same आता है तो इसलिए यह सबका same है इसलिए मैंने save करके रखा हूँ अभी हम pan card बना है तो हम pan card का background लेंगे हम मैं इसका size बता देता हूँ आपको इसका card का जो paper का size है यह दीखे दोस्तों मैंने select किया हूँ कि बाहर की जो लाइन से उस पे से मैं सेलेक कर रहा हूँ यह देखिए और इसका जो साइज है हम सेंटीमेटर में देख लेते हैं 5.7 चौड़ान है इसकी और 8.8 इसकी हाइट है यह थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि हम पैन कार्ट प्रिंट कर रहे हैं उसके बाद यह देखिए दोस्ते इसमें सेंटीमेटर में चिक करेंगे तो इसका है 58.4 हाइट इसकी और चोड़ान है 5.42 सेंटीमेटर ओके और यह जो बाहर की जो बॉंडरी ली हुई है मैंने यह देखिए दोस्ते यह जो बॉंडरी है ना यह पैन कार्ट को ओवरलेप करके ली तो यह आज़ो बाज़ो से white ना आ जाए इसलिए हमने थोड़ा सा pen card से oversize लिया है आगे तक color लिया है क्योंकि pen card पुरा blue color काता है अब हम इसका front देखेंगे यह मेरा ही pen card है यह photoshop की file है मैंने set करके रखा हूँ यह देखिए दोस्तों हम इसे select कर लेंगे front है इसका इसे copy कर लेंगे और यहां लाके paste कर देंगे Ctrl V यह देखिए Ctrl T दबा के right click करके हम इसे clockwise गुमा लेंगे rotate और enter कर लेंगे यह देखिए यह इस side है तो यह इसके opposite होना चाहिए इस तरह से setting होनी चाहिए direct 180 degree rotate होना चाहिए अब मैं इसे set कर लेता हूँ हम अंदर का जो area है printable हम उसे set करेंगे और बाहर overlap है यह देखिए मैंने अंदर के lines पे set कर लिया हूँ यह जो grid line होती है अंदर की यह देखिए grid line जो है हम इसके अंदर setting करेंगे यह देखिए चारो तरफ से जो अंदर की grid line है हम उसके अंदर printable area रखेंगे हमारी इतने भी writing है वह इसके अंदर अंदर होना चाहिए और इससे थोड़ा सा control L दबाके हम इस side से skew dark कर लेंगे हम फरंट हटा देंगे हम पहले back की print देंगे control P दबाके printer select कर लेंगे Canon G1010 series यह printer है इसकी print setting में जाएंगे हम यहां देखिए पहले से id card select है क्योंकि मैंने इससे पहले print दिया था photo printing करेंगे तो दीखिए यहां पर paper size और सब change हो गए id card पर यह automatic ले ले लेता है photo paper quality ले ले लेता है card का यहां पर size 55 x 19 mm और quality high यह paper source 383 है इसमें हम copy ratio इसका 97 रखेंगे थोड़ा कम रखेंगे और हम print देंगे यहां से हम print देंगे दोस्तों इसकी जो print होती है ना यह lamination के बीच ओ बीच आती है तो इसके printing में भी कोई problem नहीं आती है और problem ऊपर से और दोनों तरफ से बीच में दब जाता है तो scratches भी कम पड़ता है और color भी नहीं उड़ता है और quality बहुत shining आती है अब हम इसमें यह जो a4 के पांच टुकड़े किये थे इसका size 262.5 सेंटीमेटर है हम इस से खड़ा लगाएंगे ऐसा कि यहां प्रिंट आ गी है पेपर मंग रहा है हम यहां पर दोनों तरफ से दबा के बराबर बैठाए के देख रहेंगे इसके बाद कि प्रिंट शुरू करेंगे कि अगर देखिए दोस्तों हमारी प्रिंट आ रही है यह प्रिंट आ चुकी है अब हम इस तरीखे से हमारी प्रिंट बाहर आई है अब हम इसे पल्टा के यह ऐसा इसे हम बैक साइट की प्रिंट देंगे दोस्तों हमारे बैक की प्रिंट आ चुकी है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बाबा फिक्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे लेर वह सलेक्ड कर लेंगे यह देख्यब फ्राण्ट की प्रिंट आ हमारी कंट्रोल पिकर्के हम प्रिंट दे देंगे देंगे यह दुसरी प्रिंट भी हमने दे दिए और यह िपटर की डियाए यह हमारी दूसरी साइट के भी प्रेंट आ गई है यह देखे दोस्तों यह फरंट है और यह प्रैन कार्ट का बैक साइड है यह बराबर इसके बैक में आई है अब जिस साइट से यह वाइट है हम इसे कट कर लेंगे अब हम साड़े तीन सो जी एसम का हम यह यूज करते है जे एमडी गोल्ड इसकी कॉलरेटी अच्छी होती है शाइनिंग अच्छी होती है और थिकनेस साड़े तीन सो माइकराउन ही होती है इसका साइज है यह 50 पीस का पैकेट है यह 140 रुपे का पैकेट आता है यह देखिए दोस्ते यह इसका पाउच है अब हम इस पाउच में इसे इस तरीखे से लगा देंगे यह देखिए अब हम लैमिनेशन आउन करेंगे और इसे फुल हीट पर रखेंगे जब तक के ग्रीन लाइट में आता है उसके बाद हम लैमिनेशन को इस पेपर में रखेंगे पेपर लगाने से क्या होता है पेपर लगाने से इसके साइड की जो गमिंग निकलती है हर लैमिनेशन में साइड से गमिंग निकलती है यह गमिंग निकलके उपर हीट रोलर पे चिपक जाती है इससे हीट रोलर के जो रबर के रोलर होते हो खराब हो जाते हम इसे फुल पेपर में ढखकर इसमें डालें ग्रीन लाइट आ चुका है, हमारी मशीन रेडियो गई है, यह हमने इसमें लगाया था पेपर में, अब हम इसमें इंसर्ट करेंगे इसे यह लैमिनेशन हो गया है हमारा, हम इसे एक बार और लगाएंगे, पहले इस तरीखे से लगाया था आप लाइंड्सकेप, आड़ा करकेस में डालेंगे, एक बार और यह हमारा लैमिनेशन अच्छे से हो गया है, देखिए, अब हम इसे डाय कट में कट कर लेंगे, अब इस कार्ड को हम डाय में लगाएंगे, इसका रेजिस्ट्रेशन कर लेंगे, अन्दाजे से हम कट करेंगे, यह देखिए दोस्ता हमारा काट रेडियो के है, इसकी कटिंग है, बहुत मजबूत होता है, खोलने से भी नहीं खोलता है, देखिए, हमारा कार्ड रेडियो हो गया है, जैसे यह आधार कार्ड है, आधार कार्ड, पैन कार्ड, इसी तरीखे से आप ड्राइविंग लेसन और दुसरे स्कूल के आईडी कार्ड भी बना सकते, दोस्तों अगर मेरा काम पसंद आया है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल का नाम है बाबाफिक्स, इसे लाइक, शेयर, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए, ठैंक्स.